आपको भी लगती होगी कि अब क्या अब क्या करना होगा, कहाँ से आएगा, कब मेल आएगा, बहुत सारे ख्याल आते रहते हैं, कब ज्वाइनिंग देगा, कहाँ पोस्टिंग देगा।
तो
सबसे बड़ा क्वेश्चन होता है पोस्टिंग कहाँ मिलेगी। वो आपको लिंक प्रोवाइड करते हैं या फॉर्मेट प्रोवाइड करेंगे, कैरेक्टर सर्टिफिकेट या रेफरेंस सर्टिफिकेट, पूरा उसको ऑब्जर्व करके एक फिटनेस सर्टिफिकेट रिपोर्ट बनाते हैं कि this candidate is fit for fit to join banking service.
वो
जब आप ज्वाइनिंग के लिए जा रहे होते हो, बहुत सारी दौड़ भाग होती है, थोड़ा आप नर्वस भी होते हो, तो ब्लड प्रेशर ऊपर नीचे हो जाता है।
हो सकता है
उसी दिन उसी जगह पे आपका दिन भर में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी हो जाए।
आप।
आपको बॉन्ड अमाउंट के फिगर्स पे सिर्फ साइन करना होता है, जो भी हो, पचास हज़ार, साठ हज़ार, लाख रुपया, दो लाख रुपया, जो भी हो। गुड इवनिंग बच्चों, जितने भी बच्चों का IBPS PO में फाइनली सिलेक्शन हुआ है उनको कॉन्ग्रेचुलेशंस एंड बहुत बहुत बधाई। सबसे बड़ी चीज़ एक है जो सिलेक्शन के बाद जो हम लोगों को भी लगी थी ऐसे आठ साल नौ साल पहले, आपको भी लगती होगी कि अब क्या अब क्या करना होगा, कहाँ से आएगा, कब मेल आएगा, बहुत सारे ख्याल आते रहते हैं, कब ज्वाइनिंग देगा, कहाँ पोस्टिंग देगा, ठीक है ना। सबसे पहला सवाल जो होता है कब बुलाएगा डीवी के लिए या जो भी प्रोसीजर है उसके लिए कब स्टार्ट करेगा, मेल कब आएगा। तो रोज़ दिन IBPS PO की साइट देखते होंगे, Gmail चेक करते होंगे अपना कि कुछ आया नया मैसेज तो नहीं है। तो बच्चों उसी को लेके मैंने ये वीडियो बनाई है, अपने जो खुद के एक्सपीरियंसेस से बैंकिंग इंडस्ट्री में और साथ ही में जो मेरा एक्सपीरियंस खुद का पर्सनल रहा उसको आपसे शेयर करूंगा। आ, मैं ये कहना चाहता हूँ कि सबसे पहले आ, सवाल कि कब बुलाएगा, तो बच्चों जो जनरल प्रोसेस होता है उसके स्टार्ट होने और फाइनल ज्वाइनिंग तक में दो से तीन महीने का लग, वक्त लगता है, plus minus fifteen twenty days. Okay. कई सारे बैंक्स जो, जैसे आपका रिजल्ट अभी आया ना, ऑल इंडिया रिजल्ट आया, उसी तरह से हमारा अपना प्रमोशन का रिजल्ट अप्रैल मंथ में ही निकलता है, एक दो अप्रैल तक ही निकलता है। जैसे आपका एक अप्रैल को निकला, हम लोग का भी, भी इसी तरह से डिफरेंट डिफरेंट बैंक्स का अप्रैल मंथ में ही सारे के सारे रिजल्ट्स आते हैं प्रमोशन के, और प्रोसेस भी इसी तरह से चलता है प्रमोट करने का। तो पूरी तरह से हायरार्की में एक शफलिंग होती रहती है इंटरनल लेवल पे। तो इस कारण से क्या होता है कि आपसे बहुत ज़्यादा चीज़ें तुरंत तुरंत नहीं करवाई जाती, क्योंकि इंटरनली भी मैटर हैंडल करना है। अब क्या होता है कि हमें डिफरेंट डिफरेंट जगह पे अपने प्रमोशन या पोस्ट के हिसाब से पोस्टिंग दे दी जाती है, अप्रैल से मई जून तक सब क्लियर हो जाता है।
उसके बाद क्या होता है कि डिफरेंट डिफरेंट रीजन से उसके रेस्पेक्टिव जोन्स या सर्किल डिटेल्स मंगवाते हैं कि आपके यहाँ कितने क्लरिकल और कितने ऑफिसर की ज़रूरत है। उस हिसाब से फिर उसी दौरान आपका भी धीरे धीरे एक दो बार काम चलता रहता है। फाइनल ज्वाइनिंग नहीं दी जाती है आपको, क्योंकि उस समय तक आप बहुत सारे बैंकों का के रीजन और जोन्स ने उनके हेड ऑफिस को डिटेल्स नहीं सबमिट किया होता है कि हाँ भाई हमारे जोन में इतने ऑफिसर और इतने क्लरिकल स्टाफ की कमी है। जैसे सबमिट हो जाता है उतनी तेज़ी से आपकी जो ज्वाइनिंग है आ जाती है। तो इसी में प्रोसेस में टाइम लगता है, इंटरनल एक्सटर्नल दोनों प्रोसेस पैरेलली चलता रहता है, इसलिए टाइम लगता है। दूसरा एक सबसे बड़ा जो सवाल आता है बच्चों के मन में कि कितने स्टेप्स होंगे, क्या करना पड़ेगा, क्या-क्या स्टेप्स लेने पड़ेंगे, डीवी कब होगा, सैलरी अकाउंट कब खुलेगा। जो सबसे बड़ा क्वेश्चन होता है पोस्टिंग कहाँ मिलेगी, घर से कितनी दूर मिलेगी। तो बच्चों सबसे इम्पॉर्टेंट जो चीज़ें हैं स्टेप वाइज मैं समझाता हूँ। स्टेप ये है बच्चों की सबसे पहले तो आप you will get a mail from the concern bank, okay, to furnish various details in a long biodata form, okay. अब ऐसा है कि आपको सबसे पहले एक डिटेल्ड अपॉइंटमेंट लेटर आएगा, ऑफर लेटर आएगा बैंक की तरफ से, आपका नाम मेंशन रहेगा, घर का एड्रेस एड्रेस मेंशन रहेगा और उसमें उसको कहेंगे ऑफर लेटर या अपॉइंटमेंट लेटर। उसमें करीब बीस पच्चीस इंस्ट्रक्शंस दिए रहेंगे कि आपको क्या करना है, ठीक है ना। उन इंस्ट्रक्शंस के हिसाब से आपको वहाँ स्टेप्स लेने होते हैं। इंस्ट्रक्शन में जनरली क्या रहता है, सबसे पहला तो रहेगा कि आपको एक डिटेल्ड बायोडेटा फॉर्म भर के भेजना होता है बैंक के हेड ऑफिस के मेल पे, और साथ ही साथ उसकी हार्ड कॉपी अगर मंगाई गई है तो आपको साइन करके उसकी हार्ड कॉपी पोस्ट करनी होती है। वो करीब दस बारह पंद्रह पेज का डिटेल बायोडेटा फॉर्म होता है, उसकी हार्ड कॉपी पोस्ट से भेजनी पड़ती है और यूआरएल जो प्रोवाइड किया गया उस पर भर के ऑनलाइन सबमिशन भी होता है। अब क्या होता है, सेकंड थिंग क्या होता है कि वो आपको लिंक प्रोवाइड करते हैं या फॉर्मेट प्रोवाइड करेंगे कैरेक्टर सर्टिफिकेट या रेफरेंस सर्टिफिकेट का। तो वो आपको जिस तरह से उसमें इंस्ट्रक्शन दिया गया है उस, उस हिसाब से आपको वो कैरेक्टर सर्टिफिकेट और रेफरेंस सर्टिफिकेट बना लेना है। जनरली जो कैरेक्टर सर्टिफिकेट बनता है वो उसमें कहा जाता है कि two notable persons who are not related to you, उसके बारे में आपको बताया जाता है कि उसके बारे में आप उनसे कैरेक्टर सर्टिफिकेट ले लीजिए, ठीक है, और उसको उस फॉर्मेट में बना के साइन वाइन करवा के अपने पास रखिए। एक मेडिकल फिटनेस फॉर्मेट दिया जाएगा जिसको कि आपको रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर से आ, साइन करवा के आपको रखना पड़ेगा कि हाँ भाई ये आ, जो लड़का है, ये कैंडिडेट है, वो मेडिकली फिट है बैंकिंग सर्विस को ज्वाइन करने के लिए, ठीक है ना, एज ऑन डेट।
अब क्या होगा कि वो आपको एक सर्किल अलॉट करेंगे, जोन अलॉट करेंगे, वहाँ पे भी जाके आपको मेडिकल टेस्ट करवाने होंगे, ठीक है। कभी-कभी क्या होता है, हो सकता है मेडिकल सर्टिफिकेट फॉर्मेट आपको पहले ना भेजा जाए, पहले आपका टेस्ट हो, मेडिकल टेस्ट हो, उसके बाद फिर एक और सर्टिफिकेशन के लिए आपको कहा जाए कि आप जनरल मेडिकल प्रैक्टिशनर से सर्टिफिकेट ले लें। आफ्टर टेस्ट किया जाता है मेडिकल टेस्ट बैंक में होने के बाद। बैंक में क्या होता है, बैंक के पैनल पे कुछ डॉक्टर्स होते हैं हर एक जोन में, तो वो लोग क्या करेंगे, आपको कुछ टेस्ट लिख के देंगे जो नियर बाई, जहां आपने रिपोर्ट करा है उसके नियर बाई एक टेस्ट सेंटर या पैथोलॉजी लैब बताएंगे। वहां जाके आपको जनरली ब्लड का सैंपल, एक्सरे लेते हैं, ईसीजी मोस्ट प्रोबेबली करते हैं, यूरिन सैंपल, ये सब लेके आपको जनरल एक टेस्ट किया जाता है कि हाँ भाई एक फिजिकल जो आ, बाहर से टेस्ट हो सकता है कि हाँ भाई ये सब ठीक ठाक होगा, और इस तरह का बहुत हार्ड एंड उसमें फास्ट कोई बहुत डेप्थ टेस्ट उस तरह की चीज़ नहीं होती है, एक जनरल मेडिकल टेस्ट होता है, ठीक है। अब क्या है कि उस समय में फिर आप जनरल मेडिकल टेस्ट होता है, उसकी रिपोर्ट आपको जब जैसे ही मिलेगी, वो रिपोर्ट आपके जोनल ऑफिस में जोनल पे डॉक्टर हैं उनके पास पहुंच जाती है। वो पूरा उसको ऑब्जर्व करके एक फिटनेस सर्टिफिकेट रिपोर्ट बनाते हैं कि this candidate is fit for fit to join banking services, okay. वो वो फिटनेस सर्टिफिकेट बन जाता है और फिर वहां से आपको ओके कर दिया जाता है बैंकिंग सर्विसेज ज्वाइन करने के लिए। अगर कुछ उसमें इश्यूज आते हैं मेडिकल टेस्ट के दौरान, जैसे अभी कुछ दिन पहले एक बच्चे ने एस बी आई पी ओ में उसने ज्वाइन करा है, उसके ई सी जी में प्रॉब्लम आ रहा था, तो उसने उसने मेडिकल पैनल पे जो डॉक्टर थे उन्होंने कहा एक काम करो तुम तुम अपने जो आसपास में जहाँ पे घर पे तुम रहते हो या जहाँ पे हो, बाहर के किसी कार्डियोलॉजिस्ट से अपना ईसीजी करवाओ, उनसे फिटनेस सर्टिफिकेट अगर ले सकते हो तो लेके आ जाओ, हम लोग उसको अटैच कर देंगे। तो उसने करवाया, ईसीजी नॉर्मल था। फिर हो सकता है, क्योंकि होता है जब आप ज्वाइनिंग के लिए जा रहे होते हो, बहुत सारी धार दौड़ भाग होती है, थोड़ा आप नर्वस भी होते हो, तो ब्लड प्रेशर ऊपर नीचे हो जाता है, कार्डियोलॉजी का थोड़ा सा हल्का फुल्का ऊपर नीचे हो, आ, बहुत कम चांसेस होते हैं। ब्लड प्रेशर का इशू सब बहुत रहता है, हमेशा बच्चा थोड़ा सा नर्वस रहता है या डाउन रहेगा या कुछ भी ऐसा कुछ ऐसा किसी पॉइंट पे अगर उसको नर्वसनेस हो गया तो उसका ब्लड प्रेशर बहुत हाई हो जाता है या डाउन चला जाएगा, तो इस तरह की चीज़ें होती हैं। तो उसको बोला जाता है कि आप ऐसा करो, आप जाके पहले आ, एक रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर या जो जो रेस्पेक्टिव डिपार्टमेंट के स्पेशलिस्ट है उनसे एक मेडिकल सर्टिफिकेट लेके आ जाओ, मैं तो मैं यहाँ पे आपको।
हमारे मेडिकल सर्टिफिकेट के साथ उसको अटैच करके आपकी फिटनेस सर्टिफिकेट दे दूंगा। तो ये ऐसा होता है। तो ये बहुत बहुत ऐसा नहीं है कि आपको स्ट्रांगली उसके बेसिस पे छांटा जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होता है। मतलब आ, ऐसा कुछ इशू नहीं होना चाहिए, कैंसर नहीं, एड्स नहीं, ये बहुत बड़ी चीज़ें जो हैं वो ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए, या नहीं तो कोई क्रोनिक बीमारी पकड़ पकड़ा हुआ है आपको, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। अब आइए, जो जिस प्लेस पे आप मेडिकल करवाने गए हैं, हो सकता है उसी दिन उसी जगह पे आपका दिन भर में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी हो जाए, नहीं तो ये काम सिर्फ मेडिकल सर्टिफिकेशन और मेडिकल चेकअप चेकअप होने के बाद हो सकता है कोई और सेंटर अलॉट भी किया जाए आपको डीवी के लिए, बट जनरली क्या होता है उसी जगह पे डीवी हो जाता है। ठीक है, डीवी में क्या होगा, कम से कम दस फोटोग्राफ आपको रखने होंगे अपने साथ, जो आपने एप्लीकेशन फॉर्म में भरे थे आईबीपीएस में। IBPS PO का एप्लीकेशन फॉर्म का रीप्रिंट अभी शायद लिंक ओपन कर दिया होगा, उसमें आप ले सकते हैं। IBPS PO के रिजल्ट की कॉपी अपने साथ रख लें। जितने भी आपके एकेडमिक मार्कशीट हैं, एकेडमिक क्रेडेंशियल्स हैं, डिग्री सर्टिफिकेट हैं, उनको साथ रख लें। आपने अगर डिग्री सर्टिफिकेट्स कहीं से ऑब्टेन नहीं किया है तो मेक अ हरी एंड उसको जल्दी से आप ऑब्टेन कर लें। कैटेगरी रिलेटेड कोई सर्टिफिकेट आपके पास है, किसी खास कैटेगरी में आपने अप्लाई किया, उसको प्रॉपर करा लें, सब सही कर लें। सारे सर्टिफिकेट्स का दो सेट बना लें, ठीक है, बना के फिर आप आगे प्रोसीड करें। इन केस ऑफ बॉन्डेड अगर सर्विस है, बॉन्ड है अगर, तो इसको इंडेमनिटी बॉन्ड कहता है बैंक। हो सकता है कि आपको बैंक एक फॉर्मेट दे दे और उस फॉर्मेट के आधार पे यहाँ पे जहाँ पे आप रह रहे हो, जिस डिस्ट्रिक्ट में, जिस स्टेट में, वहाँ के नोटरी से या जो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी वहाँ डिस्ट्रिक्ट में होगा रजिस्ट्रार से आपको कहा जाए कि आप बॉन्ड पेपर बनवा के साथ लेके आइए ज्वाइनिंग करने के टाइम में, या नहीं तब जब आप ज्वाइनिंग के लिए जाएंगे, जब डीवी होता रहेगा और ज्वाइनिंग के लिए प्रोसीड करेंगे, जब उस समय में ज्वाइनिंग से पहले आपका बॉन्ड पेपर बैंक ऑफिस में ही साइन करवाए। ठीक है, ये दो सिनेरियो है। ठीक है, आ, अब आया कि बॉन्ड अमाउंट, एक क्वेश्चन बहुत बड़ा क्वेश्चन जो पूछा जा रहा है मेरे से, पूछते हैं बच्चे कि बॉन्ड अमाउंट क्या ज्वाइनिंग के टाइम भरना होगा? Not necessarily, no. आपको बॉन्ड अमाउंट के फिगर्स पे सिर्फ साइन करना होता है, जो भी हो, पचास हजार, साठ हजार, लाख रुपया, दो लाख रुपया, जो भी हो, उसको आपको ज्वाइनिंग के टाइम में नहीं भरना है। आप जब रिजाइन करेंगे अगर बैंक सर्विस से, तो आपको वो अमाउंट भर के तब रिजाइन करना होगा। That is the concept. ये दो हज़ार इक्कीस तक यही कॉन्सेप्ट चल रहा था, इक्कीस तक चल रहा है, अभी बाईस में आ, मुझे नहीं लगता है कोई चेंजेस करेंगे। तो ये डीवी का जो कॉन्सेप्ट पूरा हो गया, उसके बाद आपको सेपरेट इंस्ट्रक्शन दिया जाएगा डीवी के दौरान ही कि आपको किस ट्रेनिंग सेंटर में जाकर ज्वाइन करना है। हो सकता है कि सेम जहां जिस जोन में आपने जिस सर्किल में रिपोर्ट किया है उसी सर्किल में आपको ट्रेनिंग भी दी जाए डीवी जहां करवाया है, या हो सकता है डीवी के दिन आपको इंस्ट्रक्ट किया जाए कि आप इस सर्किल या इस जोन में जाके रिपोर्ट कीजिए, वहां पे आपकी ट्रेनिंग होगी। So the training center might be same as the center of the DV और it may be different, right. अब क्या होगा कि आपकी ट्रेनिंग स्टार्ट होगी, ठीक है। ट्रेनिंग सेंटर अलॉट होने के बाद ट्रेनिंग जो इन ऑफिस ट्रेनिंग होती है, नॉन फील्ड ट्रेनिंग जो होती है, जो कि ऑफिस में बैठ के आपकी ट्रेनिंग होगी एग्जीक्यूटिव की तरह, वो सात से पंद्रह दिन की ट्रेनिंग होती है। इसके बाद क्या होता है कि आपको रोटेशनल फील्ड ट्रेनिंग के लिए भेजा जाएगा डिफरेंट ब्रांचेज में, या आपको प्रोबेशनरी ऑफिसर के रूप में डायरेक्टली ब्रांच में पोस्टिंग दे दी जाएगी फाइनली, ठीक है। ये भी हो सकता है जहां पे आपको पूरा अपना प्रोबेशन जितना बैंक ने डिफाइन किया है उसको कंप्लीट करना होगा। ये रोटेशनल ट्रेनिंग जो होती है वो एक महीने से लेकर छह महीने तक की बैंकों की होती है जनरली। बैंक ऑफ बड़ौदा में हमारे टाइम में ये तीन मंथ की रोटेशनल ट्रेनिंग थी, ठीक है। मेरा जो आ, मैं अब थोड़ा सा बता दूं अपना एक्सपीरियंस कि कैसे कैसे डिफरेंट हो जाता है। मेरा जो रिपोर्टिंग जोन था ना वो पटना था, ठीक है। आ, पटना जोन में मैंने रिपोर्ट किया था। यहाँ मेरा मेडिकल चेकअप हुआ और बायोडेटा फॉर्म मैंने जो भरा था ऑनलाइन जो भेजा गया था उसको सबमिट कर दिया। तब फिर मेरे को घर भेज दिया गया। फिर एक मेल आता है कि आपका कोलकाता ट्रेनिंग सेंटर को रिपोर्ट करना है for DV and further training processes, okay. वहां डीवी होने, दिन भर डीवी होने के बाद उस दिन को ज्वाइनिंग के रूप में हमारा कंसीडर किया गया। जिस दिन डीवी हुई वहां पे उसको फर्स्ट डे ऑफ ट्रेनिंग के रूप में भी कहा गया, नाइनटीन्थ मई 2014। वहाँ ट्रेनिंग स्टार्ट हो गई। ऑफिस ट्रेनिंग करीब हमारी पंद्रह दिन चली और तीन मंथ की ये पूरी की पूरी office plus rotation training, office plus rotation training. जैसे दो वीक का किसी ब्रांच में भेज दिया गया, वहाँ जब बैठ के ट्रेनिंग करो, वहाँ सीखो, तो उसके बाद फिर वापस आके रिपोर्ट करो ट्रेनिंग सेंटर में, सात दिन फिर यहाँ सिखाया जाएगा। मतलब यहाँ पढ़ाया जाता था, उसी पढ़ाई को वहाँ जाके अप्लाई करके सीखना पड़ता था प्रैक्टिकली। फिर इक्कीस दिन बाद, चौदह दिन बाद फिर ट्रेनिंग सेंटर में आके रिपोर्ट करो। तो हमारा कोई ब्रांच पोस्टिंग नहीं दिया गया था। तीन महीने की पूरी full rotational office training as well field training, non field training साथ चली थी, ठीक है।
आ, तीन मंथ के बाद मुझे डायरेक्टली फाइनल पोस्टिंग दे दी गई प्रोबेशनरी ऑफिसर के रूप में पटना जोन के ही अररिया डिस्ट्रिक्ट में, that comes under Purnia region. देखिए अब एक क्वेश्चन बहुत बड़ा आता है जो हमेशा बच्चे करते हैं, पोस्टिंग कहाँ मिलेगी, होम टाउन पोस्टिंग मिलेगी कि नहीं, बहुत दूर तो नहीं भेज देगा। तो as per previous decade report और रिकॉर्ड्स, गर्ल्स को जनरली नियर बाई पोस्टिंग दी जाती है, होम सर्किल पोस्टिंग दी जाती है। Home circle does not mean home district और स्टेट, जो उसका होम स्टेट है वो जरूरी नहीं है कि वही हो, ठीक है। होम सर्किल मीन्स हो सकता है कि that that the whole state is a circle for that branch bank, okay, और state might be bifurcated in two और थ्री सर्कल्स और जोन्स, ओके। एक एग्जांपल लेते हैं, जैसे बैंक ऑफ बड़ौदा का मैं एग्जांपल बताता हूँ, मैं बैंक ऑफ बड़ौदा का हूँ तो बैंक ऑफ बड़ौदा का एग्जांपल बताऊंगा। बैंक ऑफ बड़ौदा के पटना जोन सर्किल एलएचओ जो कहें, ये तीन स्टेट को कंप्राइज करता है, बिहार, उड़ीसा और झारखंड, ठीक है। तो जिस भी कैंडिडेट को पटना सर्किल या पटना जोन मिलेगा उसको बिहार में, उड़ीसा में या झारखंड में कहीं भी पोस्टिंग दी जा सकती है, ठीक है। कहने को तो पटना सर्किल मिला, मेरा होम सर्किल मिला मेरे को, एनी स्टेट में, इन तीनों स्टेट में हम मेरे को पोस्टिंग दी जा सकती थी। लोअर नंबर ऑफ ब्रांचेज अगर होंगी, ठीक है ना, तो पोस्टिंग मतलब सर्किल थोड़ा बड़ा हो जाएगा आपका। जैसे एक और एग्जांपल, एक एग्जांपल और समझाता हूं मैं। जैसे गुजरात में एक स्टेट में, गुजरात में तीन सर्किल्स हैं बैंक ऑफ बड़ौदा की। तो ऐसा है कि हायर नंबर ऑफ जब ब्रांचेज होते हैं ना, तो higher number of administrative offices भी एस्टैब्लिश करने पड़ते हैं, क्योंकि ज़्यादा ब्रांचेज है तो ज़्यादा एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस होंगे, ज़्यादा रीजनल ऑफिस होगा, ज़्यादा जोन होगा, ज़्यादा सर्किल्स होगा, ठीक है ना। तो आप समझ गए होंगे कि अगर एक बैंक अगर 500 ब्रांचेज पे सर्किल डिनोट करता है, डिमार्केट करता है, बनाता है, तो किसी स्टेट में अगर 1500 ब्रांचेज हैं तो वहां तीन सर्किल वो डिमार्केट करेगा, ठीक है, तीन सर्किल या तीन जोन होंगे। अगर किसी स्टेट में 300 ब्रांचेज हैं और वो 500 ब्रांचेज पे, 500 ब्रांचेज पे सर्किल बना रहा है बैंक, तो क्या करेगा, वो नियर बाई स्टेट को भी इंक्लूड कर लेगा उसमें, वहां से भी 200 ब्रांचेज का एरिया इंक्लूड करके डिमार्केशन कर देगा। तो क्या हो जाएगा, दो दो स्टेट में उसका एक सर्किल फैल जाएगा। तो जिसका जितना छोटा बैंक उतनी चांसेस होगी तो उसको स्टैगर्ड पोस्टिंग मिलने की, ठीक है ना, क्योंकि छोटे ब्रांचेस की, बैंक की ब्रांचेस बहुत स्टैगर्ड रहती, बहुत कम रहती है खास खास एरिया में।
एक एग्जांपल और देता हूं मैं, पंजाब एंड सिंध बैंक है जैसे, वो कॉम्पेरेटिवली एक छोटा बैंक है, ठीक है। इसकी मैक्सिमम ब्रांचेस पंजाब, दिल्ली, हरियाणा, मतलब एनसीआर के रीजन्स में ज़्यादा है। तो मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी बनती है कैंडिडेट की कि वहाँ पे उनका डीवी होगा, ट्रेनिंग होगा, पोस्टिंग वहीं पे हो जाएगी दिल्ली एनसीआर में। लेकिन यही चीज़ बिहार और झारखंड के बच्चों के लिए क्या हो जाएगा, अदर देन होम पोस्टिंग हो जाएगी। दिल्ली के बच्चों के लिए तो होम पोस्टिंग हो गई। तो बिहार और झारखंड के बच्चों के लिए वो बिहार मिल जाए पंजाब और सिंध बैंक में, ये थोड़ी प्रोबेबिलिटी कम हो जाती है, उनको दिल्ली एनसीआर के आसपास का रीजन, क्योंकि वहाँ ब्रांचेज ज़्यादा है। इस तरह से पोस्टिंग मिलता है बच्चों। जहाँ ब्रांच की डेंसिटी ज़्यादा होगी वहाँ पोस्टिंग मिलने की भी संभावना, प्रोबेबिलिटी आपकी ज़्यादा होगी। जहाँ कम होगा वहाँ कम होगा, कम मिलेगा आपको। तो ये थी पूरी पोस्टिंग मिलने से रिलेटेड कॉन्सेप्ट। और फिर अलग एक तो जिसका पैरवी है उसका तो अलग ही बात है, है कि नहीं, तो उसका फिर उस बा-, बारे में हम बात नहीं करें अभी, वो आप जब बैंक में जाएंगे तो समझेंगे ये सब, इस, ये सारी कहानियों को। आगे रोटेशनल ट्रेनिंग में क्या होता है, प्रोबेशन के दौरान क्या-क्या काम करना पड़ता है, क्या प्रिकॉशंस रखने पड़ेंगे as a candidate probationary officer मुझे, तो I will let you know in the next video. Till then thank you, thank you very much.